दीपावली त्योहार को देखते हुए मंडियों में सोयाबीन की आवक अधिक हो रही है। सोयाबीन के भाव में भी बढ़त देखने को मिल रही है। चालू सप्ताह में अब तक सोयाबीन के भाव में दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक की तेजी दर्ज हुई है। सोयाबीन के भाव में बढ़त को देखते हुए मंडियों में आवक भी बढ़ गई है। इधर दूसरी ओर न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी शुरू हो गई है। समर्थन मूल्य पर सोयाबीन खरीदी होने से मंडी के भाव में और तेजी आने की संभावना है। इन सब के बीच इस साल सोयाबीन की कुछ वैरायटियां बीज वालों की खरीदी के कारण अभी से महंगी बिक रही है। मंडियों में स्टॉक एवं सोयाबीन प्लांट वालों की खरीदी भी बढ़ गई है। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी औपचारिक तौर पर कल से शुरू हो चुकी है। सरकार समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये पर खरीदी कर रही है। सोयाबीन की खरीदी 31 दिसंबर तक चलेगी, इसलिए यह कयास लगाए जा रहे हैं कि किसान दीपावली बाद ही सोयाबीन उपार्जन केंद्रों पर सोयाबीन को बेचने के लिए पहुंचेंगे। सोयाबीन की सरकारी खरीदी जोर पकड़ने के साथ ही मंडियों में सोयाबीन की आवक कम होने की संभावना है। यही कारण है कि सोया प्लांट संचालक दीपावली के पहले ही सोयाबीन की जमकर खरीदी कर रहे हैं। मानसून की आखिरी बारिश से सोयाबीन को नुकसान भी अधिक हुआ। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि दशहरा के बाद जब कृषि उपज मंडियां शुरू हुई तब सोयाबीन की आवक सीजन में जिस प्रकार की रहती है वैसी नहीं हो। सोयाबीन का कारोबार करने वाले व्यापारी बताते हैं कि इसी कारण दीपावली के पहले सोयाबीन के भाव में तेजी आई। सोयाबीन के दाम महंगे बने रहने की संभावना कारोबारी बता रहे हैं। सोयाबीन कारोबारी व्यापारियों के मुताबिक सरकारी भाव का असर दो सौ रुपये प्रति क्विंटल की तेजी ला सकता है। दीपावली मुहूर्त के सौदों में सोयाबीन में दो सौ रुपये का उछाल आना माना जा रहा है। इधर किसानों की छह हजार रुपये भाव की मांग के चलते मंडी में महंगे दाम की नीलामी बोली के आसार है। इस साल स्टैंडर्ड भाव चार हजार आठ सौ से पाँच हजार रुपये के बताए जा रहे हैं। इधर स्टॉक वाले भी खरीदी करने में जल्दी करेंगे। माना जा रहा है कि लाभ की उम्मीद ऑफ सीजन में बनेगी। सोयाबीन प्लांट के इस समय के खरीदी भाव नीमच लाइन 4700, इंदौर लाइन 4775 के चल रहे हैं। वर्तमान में सोयाबीन प्लांट ने भी खरीदी ऑफर बढ़ा दिए हैं। नीमच लाइन 4700, इंदौर लाइन 4650 से 4775 के भाव खोलेगा। 15 प्रतिशत नमी वाला सोयाबीन 4300 से 4800 रुपये बिक रहा है। पुराना सोयाबीन 4850 रुपये प्रति क्विंटल के भाव बिक रहा है। इधर बीज कारोबारी भी सोयाबीन बेस्ट क्वालिटी का खरीद कर तेजी का बाजार बना देंगे। दीपावली के बाद अलग अलग तारीखों को अलग अलग कृषि उपज मंदिरों में मुहूर्त के सौदे होंगे। वर्तमान में दीपावली नजदीक आने से किसान वर्ग अधिक से अधिक सोयाबीन बेचने के लिए मंडी में लेकर आ रहे हैं। इसका फायदा बीज कारोबारी उठाने में लगे हुए हैं।
बताया जा रहा है कि सोयाबीन की जेएस 9560 वैरायटी को बीज के लिए अधिक दाम पर खरीदा जा रहा है। आने वाले दिनों में कारोबारी भी बम्पर सीजन में सोयाबीन की बड़ी खरीदी शुरू कर देंगे। अच्छी क्वालिटी वाले जेएस 9560 सोयाबीन के भाव पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल तक हो गए हैं। Bureau report, Market Times TV.